नमस्कार दोस्तों, न्यूज धरोहर में आपका स्वागत है नवरात्री के इस महापर्व में आज हम आपको लेकर चलेंगे महाराश्ट्र के कोलापुर में स्थित अठारा सो साल पुराने महालक्ष्मी मंदिर के सफर पर मालक्ष्मी का ये मंदिर भारत की भव्विता को तर्शाता है मालक्ष्मी मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इस मंदिर की चारों दिशाओं में एक एक दर्वाजा मौजूद है और मंदिर का दावा है कि मंदिर में ठीक ठीक कितने खंबे मौजूद है इसे आज तक कोई नहीं गिन पाया मज़े की बात ये है कि इस मंदिर में दर्बाजों और खंबों की गिंती आज तक विज्ञान के लिए भी एक पहेली बनी हुई है खोलापुर का श्री मालक्ष्मी मंदिर माता के 108 शक्ति पीठों में से एक है इतिहास में तर्ज तथियों की माने तो इस मंदिर का निर्मान सात्वी शताप्ती में चालुक किवंच के राजा कर्ण देव ने करवाया था मंदिर को लेकर माननिता है जहां स्थापित माता लक्ष्मी की प्रतिमा लगभग 7000 साल पुरानी है और मंदिर के अंदर नव ग्रहों सहित, भगवान सूर्य, महिशा सुर मर्दिनी, विट्टल रखमाई, शिवजी, विश्णू, तुलजा भवानियादी, अनेक देवी देवताओं के भी पूजा स्थल मौजूद है इन देवी देवताओं की प्रतिमाओं में से कुछ का निर्माण 11 सदी का बताया जाता है इसके अलावा मंदिर के आंगन में मनी करने का कुंड पर विशेश्वर महादेव मंदिर भी स्थित है यहां एक काले पत्थर के मंच पर देवी महालक्ष्मी की चार हातों वाली मूर्ती सिर पर मुकुट पहने हुए स्थापित है माता की प्रतिमा को बहुमूल गहनों से सजाया गया है उनका मुकुट भी लगबक 40 किलोग्राम वजन का है जो बेश कीमती रतनों से मडा हुआ है काले पत्थर से निर्मित महालक्ष्मी की प्रतिमा की उचाई करीब 3 फीट है मंदिर की एक दिवार पर श्री यंत्र पत्थर पर उकेरा गया है देवी की मूर्ती के पीछे पत्थर से बनी उनके वाहन शेर की प्रतिमा भी मौजूद है वहीं देवी के मुकुट में भगवान विश्रू के शेशनाक का चित्र बना हुआ है अन्य हिंदू मंदिरों से अलग पूरब या उत्तर दिशा की बजाए यहां महालक्षमी पश्चिन दिशा की ओर मुख करे हुए स्थापित है देवी के सामने की पश्चिमी दिवार पर एक छोटी सी खुली खिड़की है जिससे होकर सूरज की किरने देवी लक्षमी स्वरूप पर अभिशेक कर उस प्रतिमा की आभा को भाती है आप भी यहां आकर मां से मनोकाम ना मांग सकते हैं मां आपकी इच्छा जरूर पूर्ण करेंगी नवरात्र के इस महापर्व पर माता की भक्ती की शक्ती देखते रहें सिर्फ न्यूज धरोहर पर आप हमें कॉमेंट कर दे अपने सुझाओ और बताएं कैसा लगा आपको ये वीडियो अगर आप हमें फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेच को फॉलू करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले वीडियो को लाइक करें और शेर करें